नमस्कार! पदमश्री नीरज शद्धानजली विशेश तेरह रचनाओं की इस शिंखला की आज दस्वी कड़ी लेकर रस्तोत्म। तेरह इसलिए क्योंकि हमारे शास्त्रों में तेरह दिनों का महा प्रयान के पश्चात मृतात्मा की शांतिहेत। विशेश महत्व माना गया है और निरजी कि आत्मा तो संपूर्ण भारत में बस्ती है इसलिए शायद होता है मुझे भी यह आभास कि निरजी हैं यहीं कहें हम सब के आसपास यह कहते हुए कि जीलोग खुल के यह जीवन जब तक बाकी है अंतिम श्वास एक सपना तूट गया तो क्या लाया है नया सवेरा साथ नव स्वपनों की नव जीवन की नई कल्पना की सोगात छिप छिप कर मत अश्रु बहाओ जो बीत गई सो गई रात तो मेरी इन पंक्तियों के साथ ही अब प्रस्तुत करती हूँ निरजी की एक प्रेरणा दायक आशावादी कविदा जीवन नहीं मरा करता है चिप चिप अश्रु बहाने वालो मोती गर्थ लुटाने वालो कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है सपना क्या है नयन सेज पर सोया हुआ आँख का पानी सपना क्या है नयन सेज पर सोया हुआ आँख का पानी और तूटना है उस काजियों जागे कच्ची नीद जवानी गीली उमर बनाने वालो डूबे बिना नहाने वालो कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है माला बिखर गई तो क्या है माला बिखर गई तो क्या है खुद ही हल हो गई समस्या आसुगर नी लाम हुए तो समझो पूरी हुई तपस्या रूखे दिवस मनाने वालो खटी कमीज सिलाने वालो कुछ दीपों के बुझ जाने से आंगन नहीं मरा करता है खोता कुछ भी नहीं यहां पर केवल जिल्द बदलती पोथी जैसे रात उतार चांदनी पहने सुबह धूप की धोती जैसे रात उतार चांदनी पहने सुबह धूप की धोती वस्त्र बदल कर आने वालो चाल बदल कर जाने वालो चंद खिलोनों के खोने से बचपन नहीं मरा करता है लाखों बार गगरियां फूटी शिकन ना आई परपन घट पर लाखों बार किष्टियां डूबे चहल पहल वो ही है तट पर तम की उमर बढ़ाने वालो लौकी आयू घटाने वालो लाख करे पत जर कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है लूट लिया माली ने उपवन लूट लिया माली ने उपवन लूटी न लेकिन गंध फूल की तूफानों तकने छेडा पर खिड की बंदना हुई धूल की नफरत गली लगाने वालों सब पर धूल उडाने वालों कुछ मुखडों की नाराजी से दर्पन नहीं मरा करता है चिप चिप अश्रू बहाने वालों मूती व्यर्थ लुटाने वालों कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है जीवन नहीं मरा करता है धन्यवाद, जै नीरज, जै भारात झालों के पुछ से जाने सकते मरा करता है